इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Etdone 100 Tablet बार्बिचुरेट्स नामक दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है। इसका उपयोग मिर्गी यानी कि दौरे के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। इनमें हिप्नोटिक गुण भी होते हैं। इसका मतलब है वे मस्तिष्क की गतिविधि को धीमा कर देते हैं और आपको नींद या चक्कर आ सकते हैं। Etdone 100 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। हालांकि इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा का एक समान स्तर बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें क्योंकि यह लंबे समय तक उपयोग के साथ आदत बन सकती है। यदि आप एक खुराक लेना भूल गए हैं तो याद आते ही इसे ले लें। किसी भी खुराक को न छोड़ें और बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स पूरा करें। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में मतली, उल्टी, चक्कर, कम ऊर्जा, बिगड़ा हुआ समन्वय, दृश्य गड़बड़ी और सिरदर्द शामिल हैं। यह चक्कर आना और नींद का कारण भी बन सकता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। यदि आप इस दवा को लेने के बाद विशेष रूप से बुखार के साथ गंभीर चकत्ते देखते हैं तो अपने चिकित्सक से परामर्श करना याद रखें। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि इस दवा के लंबे समय तक उपयोग से जोड़ों में दर्द भी हो सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।